दोस्तों, Google docs गूगल का एक क्लाउड बेस्ड एप्लीकेशन है जिसमें आप अगर आप कोई स्टूडेंट हो तो आप वहां पर जाके अपना प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार कर सकते हो, अपने असाइनमेंट बना सकते हो। अगर आप कोई ऑफिशियल काम करना चाहो तो उसमें कोई डॉक्यूमेंट्स बना सकते हो, कोई रिपोर्ट अगर आपको तैयार करना हो तो उसमें आप वो भी कर सकते हो। इसका मतलब जो भी काम आप एम एस वर्ड में करते हो अपने कंप्यूटर सिस्टम या लैपटॉप पे, वो अब आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी Google docs में कर सकते हो। इसकी सबसे खास बात ये होती है कि आप उस डॉक्यूमेंट को कभी भी कहीं भी किसी भी मोबाइल फ़ोन से, किसी भी टैबलेट से, किसी भी कंप्यूटर सिस्टम से या किसी भी लैपटॉप से एक्सेस कर सकते हो और उस पर दोबारा काम कर सकते हो। ये सारा का सारा डॉक्यूमेंट ऑटोमेटिकली गूगल ड्राइव में सेव हो जाता है। इससे आप के लिए सुविधा हो जाती है कि आप जब कभी भी जहाँ भी चाहें उस डॉक्यूमेंट को एक्सेस कर सकते हो। इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप अपने smartphone से ही google documents को यूज़ करके एक डॉक्यूमेंट तैयार कर सकते हो या फिर अपना असाइनमेंट या फिर ऑफिशियल वर्क कर सकते हो। तो ये किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, google documents को किस तरीके से आप अपने smartphone में इंस्टॉल करेंगे और इसको यूज़ करेंगे, ये जानने के लिए इस video को एंड तक ज़रूर देखिएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सरफराज और Sarfraj Techware चैनल पे आपका स्वागत है। Google docs का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले आपको उसको अपने smartphone में इंस्टॉल करना होगा। इसके लिए आपको जाना होगा प्ले स्टोर पे। गूगल प्ले स्टोर में जाके आपको टाइप करना होगा google docs. Google docs को टाइप करके जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे तो इस तरह का एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगा। इस एप्लीकेशन को आपको अपने smartphone में इंस्टॉल कर लेना है। Google docs इंस्टॉल होने के बाद में आप यहाँ से इसको ओपन में टैप करके google documents को ओपन कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह का क्लीन इंटरफेस सबसे पहले आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको अगर कोई भी डॉक्यूमेंट पहले अगर रेडी करना है तो आपको नीचे में देख रहा होगा एक प्लस का आइकॉन। इस प्लस के आइकॉन में आपको टैप करना होगा। यहाँ पर आप टेम्पलेट चूज़ करते हैं, कर सकते हैं कि किस तरह का टेम्पलेट आपको इस्तेमाल करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगर आपको रेज्यूम कोई बनाना हो तो उसके टेम्पलेट्स दिए हुए हैं। उसके नीचे अगर आप जाते हो तो कोई अगर आपको लेटर बनाना हो तो उसके लेटर के आपको टेम्पलेट दिए हुए हैं। बिजनेस लेटर हो गया या फिर इनफॉर्मल लेटर हो गया, या फिर अगर आपको एजुकेशन से रिलेटेड कोई प्रोजेक्ट बनाना हो, कोई रिपोर्ट बनाना हो, कोई ऐसे लिखना हो तो उसके लिए आप यहाँ पर से टेम्पलेट चूज़ कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी इसमें से टेम्पलेट नहीं चाहिए तो आप बैक जाके यहाँ पर प्लस साइन में टैप करके फिर से आप एक न्यू डॉक्यूमेंट में टैप करेंगे तो आपको एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट सामने नज़र आ जाएगा। जिस तरीके से आप अपने एम एस वर्ड में काम करते हैं सेम उसी तरीके से आपको यहाँ पर Google docs में काम करना है। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट टूल्स दिए हुए हैं जो कि आपको पता ही होगा, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। सपोज़ आप यहाँ पर अगर कोई डॉक्यूमेंट आप लिख रहे हो आप यहाँ पर नीचे में देख सकते हो सबसे पहले आपको बोल्ड का ऑप्शन दिख रहा है। इस बोल्ड के ऑप्शन को आपको सेलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर आपके टेक्स्ट को पहले प्रेस करके रखना होगा तीन सेकंड के लिए। यहाँ पर आप इसको अपने टेक्स्ट को सेलेक्ट कर सकते हो। टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के बाद में आप नीचे के जितने टूल्स हैं आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। टेक्स्ट को सेलेक्ट करते ही आप अपने ऊपर में देख रहे होगे यहाँ पर आपको कट, कॉपी और पेस्ट का ऑप्शन मिल जाता है। साथ में जो तीन डॉट का आइकॉन दिया हुआ है उस आइकॉन में अगर आप टैप करते हो तो सेलेक्ट ऑल का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपको इसमें कोई कमेंट ऐड करना है तो यहाँ पर ऐड कमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ पर कोई लिंक को इंसर्ट करना है तो आप यहाँ पर इंसर्ट लिंक में टैप करके वहाँ पर लिंक को भी इंसर्ट कर सकते हो। अब आप देख लीजिए नीचे में यहाँ पर अगर बोल्ड का ऑप्शन हम सेलेक्ट करते हैं तो ये टेक्स्ट जो है बोल्ड हो जाएगा। अगर इटैलिक का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो ये टेक्स्ट इटैलिक हो जाएगा और अगर हम अंडरलाइन का ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर ये अंडरलाइन हो जाएगा। उसके बाद में जो ऑप्शन दिया हुआ है वो टेक्स्ट के कलर करने के लिए होता है। यहाँ पर अगर आप इसमें टैप करोगे तो आपको कलर के ऑप्शन मिल जाते हैं। सपोज़ मैं इसको अगर इस टाइप का ग्रीन कलर या फिर ब्लू कलर का सेलेक्ट कर लेता हूँ तो यहाँ पर आपको जो भी कलर चाहिए उस कलर में टैप करके यहाँ पर ओके में टैप कर देना होगा, तो ये कलर आपका सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में आपको ऑप्शन मिल जाता है अलाइनमेंट का। अगर आप यहाँ पर इस तरीके से इसमें टैप करोगे तो आप इसको लेफ़्ट अलाइनमेंट रख सकते हो, सेंटर में रख सकते हो, या फिर अगर आप इसको चाहो तो राइट साइड में अलाइनमेंट रख सकते हो, या फिर अगर आपको कोई पैराग्राफ टाइप करना है तो यहाँ पर लास्ट वाले ऑप्शन को चूज़ कर सकते हो। उसके बाद का जो ऑप्शन दिया हुआ है बुलेट के लिए, अगर इसमें आप टैप करते हो तो आप यहाँ पर बुलेट एंड नंबरिंग दे सकते हो। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि बुलेट आप यूज़ करना चाहते हो या फिर आप नंबर सिस्टम यूज़ करना चाहते हो। इसके बाद अगर हम बात करें तो ऊपर में आपको दिख रहा होगा अंडू और रीडू का ऑप्शन। यहाँ पर जो ऑप्शन ऊपर में आपको दिख रहे हैं ये ऑप्शन है अंडू का। अगर आप इसमें टैप करते हो तो पहले जैसा कंडीशन हो जाएगा और यहाँ पर आप दोबारा टैप करते हो तो ये रीडू रीडू हो जाएगा। उसके बाद का जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको ए का आइकॉन दिख रहा होगा। जैसे ही आप ए के आइकॉन में टैप करते हो तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आपके सामने खुल जाते हैं। आप अपने लिखे हुए टेक्स्ट में अगर कोई स्टाइल डालना चाहो तो इस स्टाइल में आप टैप करके यहाँ पर से आप कोई भी स्टाइल हेडिंग का या फिर दूसरा कोई स्टाइल नॉर्मल टेक्स्ट या टाइटल आप चूज़ कर सकते हो। अगर सेकंड ऑप्शन देखोगे तो यहाँ पर आपको मिल जाता है फॉन्ट का। यहाँ से आप जाके कोई भी फॉन्ट यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। फॉन्ट के बाद का ऑप्शन होता है साइज़ का। यहाँ से आप लेफ़्ट साइड के एरो को टच करके इसको छोटा कर सकते हो या राइट साइड के एरो को टच करके इसको बड़ा कर सकते हो। उसके बाद का जो ऑप्शन मिल जाता है आपको टेक्स्ट कलर का, जो आप शॉर्टकट पिछले पीछे में देख चुके हो, तो यहाँ पर से भी जाके आप अपने टेक्स्ट का कलर चूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन है हाईलाइट कलर का। अगर आपको यहाँ पर कोई चीज़ हाईलाइट करना हो तो यहाँ पर आप टैप करके उसको हाईलाइट भी कर सकते हो। ये बिल्कुल एक हाईलाइटर की तरह काम करेगा। इसके बाद में आप अगर बैक जाते हो तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है आपको क्लियर फॉर्मेटिंग।
अभी तक जितने भी फॉर्मेटिंग हमने यहाँ पर इस टेक्स्ट में एडिट किया हुआ है, अगर आप उसको क्लियर करना चाहते हो तो आपको सिंपल क्लियर फॉर्मेटिंग में आपको टैप करना होगा, वो सारा का सारा सारा फॉर्मेटिंग यहाँ से हट जाएगा। अगर आप ऊपर टैब टैब में देखोगे तो टेक्स्ट के बाजू में पैराग्राफ लिखा हुआ है। अगर आप यहाँ पर टैप करते हो तो यहाँ पर अलाइनमेंट के आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं और बुलेट का ऑप्शन मिल जाएगा। नीचे में आप देखोगे तो एक लाइन स्पेसिंग का ऑप्शन मिलता है। टेकवेयर के नीचे लिख देता हूँ सीखना और सिखाना। अब आप यहाँ पर इस डॉक इसको सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ से इस तरीके से। सेलेक्ट करने के बाद अगर आप ए के आइकॉन में टैप करते हैं और आपको यहाँ पर इसका स्पेस बढ़ाना हो तो आप पैराग्राफ में जाएंगे। पैराग्राफ में जाने के बाद आप यहाँ पर देख रहे होंगे लाइन स्पेसिंग का जो ऑप्शन है, इसमें जैसे ही मैं एरो में टैप करता हूँ तो इसके लाइन का जो स्पेस है ये बढ़ जाएगा। इसके बाद जो ऑप्शन आपको मिल जाता है ये प्लस का आइकॉन है, ऊपर में आप देख रहे होंगे। तो इस प्लस के आइकॉन में जब आप टैप करोगे तो प्लस के आइकॉन में टैप करते ही आपके सामने वो बहुत सारे ऑप्शंस खोल कर रख देगा जिसमें आप लिंक इंसर्ट कर सकते हो, कमेंट, यहाँ पर अगर आपको कुछ कमेंट लिखना हो तो आप कमेंट लिख सकते हो। अगर आपको यहाँ पर इस डॉक्यूमेंट में कोई भी इमेज इंसर्ट करना हो तो आप इमेज में टैप करके अपने smartphone में से किसी फ़ोटोज़ को इंसर्ट कर सकते हो या अपने कैमरा में से कुछ फ़ोटो क्लिक करके भी यहाँ पर आप इंसर्ट कर सकते हो, या फिर अगर आप इंटरनेट एक्सेस में हो तो आप वेब से भी जाके इंटरनेट से यहाँ पर कोई भी फ़ोटो को इंसर्ट कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है टेबल का। अगर आप यहाँ पर कोई टेबल इंसर्ट करना चाहो तो यहाँ से रो और कॉलम सेलेक्ट करके यहाँ से प्लस और माइनस करके कोई भी रो और कॉलम को यहाँ पर सेलेक्ट करके आप यहाँ पर एक टेबल को इंसर्ट कर सकते हो। उसके बाद आपको एक मिल जाता है ऑप्शन हॉरिजॉन्टल लाइन का। अगर सपोज आपको यहाँ पर एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचना हो तो आपको सिंपल प्लस के आइकॉन में टैप करना होगा ऊपर, और यहाँ पर आपको जाना होगा हॉरिजॉन्टल लाइन में। हॉरिजॉन्टल लाइन में जैसे आप टैप करोगे तो देख सकते हो कि आपके सामने एक लाइन खींचा गया है, ठीक है। इसके बाद अगर आप नेक्स्ट ऑप्शन की बात करेंगे तो नेक्स्ट ऑप्शन में आपको एक ये है ऑप्शन है पेज ब्रेक का। जिस तरीके से एम एस वर्ड में आप पेज ब्रेक का इस्तेमाल करते हैं उसी तरीके से यहाँ पर एक पेज ब्रेक आप बना सकते हैं। नेक्स्ट आप अगर इसमें कोई पेज नंबर डालना चाहते हैं, अगर आपका डॉक्यूमेंट्स बहुत सारा है, बहुत सारे पेजेस का है, तो आप यहाँ पर पेज नंबर डाल सकते हो। उसके बाद का जो ऑप्शन है वो फुट नोट का है। अगर आपको यहाँ पर फुट में कोई नोट देना है इस पर्टिकुलर पेज के बारे में तो आप वहाँ पर एक फुट नोट भी लिख सकते हो। इसके बाद अगर आप ऊपर देखते हो ऑप्शन जो दिया हुआ एक कमेंट का ऑप्शन है। अगर आपने इस डॉक्यूमेंट में कहीं पर भी कोई कमेंट लिख रखा है तो इस कमेंट के ऑप्शन में टैप करते ही वो सारा का सारा कमेंट आपको यहाँ पर दिखा देगा। यहाँ पर अभी लिखा हुआ है no comment in this document, हमने कोई भी कमेंट यहाँ पर इंसर्ट नहीं किया है। उसके बाद अगर आप ऊपर में राइट साइड में देखोगे तो तीन डॉट का एक आइकॉन दिख रहा है। तीन डॉट के आइकॉन में आप जैसे ही टैप करते हो तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि प्रिंट लेआउट है, सजेस्ट के चेंजेस है, डॉक्यूमेंट आउटलाइन है, फाइंड एंड रिप्लेस है। ये सारे के सारे ऑप्शंस वही ऑप्शंस है जो आप एम एस वर्ड में इस्तेमाल करते हो। इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ। एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा अवेलेबल ऑफलाइन। ये अवेलेबल ऑफलाइन इसलिए है ताकि आप इस डॉक्यूमेंट को अगर ऑफलाइन इस्तेमाल करना चाहो तो यहाँ से सेलेक्ट करके इसको ऑफलाइन भी इस्तेमाल कर सकते हो। अभी ये ऑफलाइन अवेलेबल ऑफलाइन ये ऑन है, इसका मतलब ये डॉक्यूमेंट आप ऑफलाइन भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप इसको ऑफ कर देते हो तो इस डॉक्यूमेंट को आप ऑफलाइन इस्तेमाल नहीं कर पाओगे। ठीक है, इन ज, आपको जो कुछ भी चेंजेस करना हो इस डॉक्यूमेंट में आप लिखने के बाद में ऊपर में आप देख रहे होगे लेफ्ट साइड में आपको एक ऑप्शन दिख जाता है सेव करने का। ये जो राइट का ऑप्शन दिख रहा है आपको, ये सेव करने का ऑप्शन है। इसमें जैसे ही आप टैप करोगे तो आपका एडिट किया हुआ सारा डॉक्यूमेंट सेव हो जाएगा। अगर आपको इस डॉक्यूमेंट को कोई नाम देना हो तो ऊपर आप देख रहे होगे यहाँ पर डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है, तो इस डॉक्यूमेंट में जैसे ही आप टैप करोगे तो आपको डॉक्यूमेंट का नाम लिखने के लिए यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पर आप अपने डॉक्यूमेंट का नाम लिख सकते हो। डॉक्यूमेंट का नाम लिखने के बाद आपको जस्ट ओके में टैप करना है तो आपका डॉक्यूमेंट का नाम चेंज हो जाएगा। इसके बाद अगर आप यहाँ से बैक करते हो, आप यहाँ होम स्क्रीन में आ जाओगे जहाँ पर आपके सेव किए हुए सारे डॉक्यूमेंट्स आपको दिख जाएंगे। अगर आपके पास बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जिसमें से आप कोई पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट सर्च करना चाहते हो और उसमें काम करना चाहते हो, तो ऊपर जो सर्च टैब दिख रहा है यहाँ पर आपको सर्च, यहाँ पर आपको टैब में टैप करना होगा और आप उस डॉक्यूमेंट का नाम यहाँ पर डाल के उसको ईजिली सर्च कर सकते हो और उसमें काम कर सकते हो। उसके जस्ट बाजू में लेफ्ट साइड में आपको एक तीन लाइन का हैमबर्गर आइकॉन दिख रहा है। अगर आप इसमें टैप करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। ये सारे के सारे वो ऑप्शंस हैं जो आपको गूगल ड्राइव में दिखते हैं। गूगल ड्राइव क्या होता है इसके लिए मैं पहले से ही एक वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाके उसको देख सकते हो। और वैसे भी ये सारा का सारा जो आपका डॉक्यूमेंट है वो आपके गूगल ड्राइव में ही सेव हो रहा है। इसके बाद आपको जो ऑप्शंस दिख रहे हैं, यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है ऑफलाइन फाइल्स का, जिसमें आप जाके देख सकते हो कि किस किस फाइल को आपने ऑफलाइन परमिशन दे रखा है। यहाँ पर आप अगर सेटिंग्स में जाते हो, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है डेटा यूजेज का। डेटा यूजेज में आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है transfer files only over WiFi. इसका मतलब आप अपने वर्ड डॉक्यूमेंट में जो कुछ भी काम कर रहे हैं, जब तक उसको वाईफाई एक्सेस मिलता रहेगा तब तक वो आपके गूगल ड्राइव में सेव होता रहेगा। अगर उसको कोई वाईफाई एक्सेस नहीं मिल रहा है और आप चाहते हो कि आपके मोबाइल डेटा का ही यूज़ किया जाए उसको गूगल ड्राइव में अपलोड करने के लिए, तो यहाँ से आप इस ऑप्शन को ऑफ़ कर सकते हो। जैसे ही आप इस ऑप्शन को ऑफ़ करोगे तो आपको मैसेज आ जाएगा कि अब उस डॉक्यूमेंट को आपके गूगल ड्राइव में सेव करने के लिए आपके मोबाइल डाटा का यूज़ किया जाएगा। तो यहाँ पर आप सिंपल ओके में टैप कर दोगे। अब आपका इंटरनेट जो भी आप अपने smartphone से यूज़ करोगे, आपका जो डेटा होगा उस डेटा को यूज़ करके ही ये सारा डॉक्यूमेंट आपके गूगल ड्राइव में अपलोड कर देगा। तो इस तरीके से Google docs का इस्तेमाल करके आप किसी भी प्रोजेक्ट का डॉक्यूमेंट आप अपने smartphone से बना सकते हैं, आप अपने ऑफिशियल वर्क कर सकते हैं, कोई रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं और उसको ईजीली कहीं से भी अपने गूगल ड्राइव से एक्सेस कर सकते हैं, किसी भी मोबाइल से, किसी भी टैबलेट से, किसी भी कंप्यूटर या लैपटॉप से। दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि Google docs का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।